मारे चानल को सब्सक्राइब करे और हाँ बेल आइकन दबाना बिलकुल न भूले बोलें शहर के डिबाई में उस वक्त संसनी फैल गई जब लोगों ने अग्यात व्यक्ति का अधिजला शब सडक किनारे पड़ा देखा शब के पास कार्टूस का खाली खोका पड़ा मिलने से आशंका जताई जा रही है के पहले युवक की गोली मार कर हत्या की गई और फिर हत्यारों का ये गुणा बे पड़दा ना हो सकी इसलिए मृतक के शब को आग लगा दी गई फिलहाल पुलिस ने मृतक शब का पंजनामा भर पोस्ट मॉटन के लिए भेज आगे की पड़ताल शुरू कर दी है डिबै कोतवाली के गालेपुर संपर्क मार्क बर आज रहगीरों ने अधजला शब पड़ा देखा तो सूचना पुलिस को दी गई पुलिस और फॉरंसक टीम बेटना स्थल पर पहुँची और फोटोग्राफी करा शब की श्रिनाक्त का प्रयास किया लेकिन अभी तक शब की श्रिनाक्त नहीं हो सकी है शुरूबाती जांच में पुलिस भी मान रही है किम्रतक की हत्या कर श्रिनाक्त मेटाने की मंच्रा से शब को फूंक गया है थाना डिबाई चित्र में आज एक अग्यात सव अतिजली स्थित में मिला है और जो डिबाई हाईवे से लगभग 67 किलो मीटर की दूरी पर गाली पूर नाम का गाउं है वहां के खेतों में जो बिलेकुल इंटीरियर है आसपास कई किलो मीटर तक कोई आबादी नहीं है वहां पर शब मिला है और ऐसा प्रतीत होता है गोली मार की पहले हत्या की गई है इसके बाद सिनाक्त छुपाने के इरादे से सव को जलाने का प्रयास किया गया है वही बुलन चहर पुलिस के आना अधिकारियों की ओर से दावा किया जा रहा है के जल्द ही शव की शिनाक्त कर हत्यारों को सलाखों के पीछे भेज दिया जाएगा Editor-in-Chief Iqbal Saifi Kesad, Hamid Saifi, Time24 News